नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है और आज हम बात करेंगे किडनी की माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर के बारे में, यानी कि Nephron के बारे में। पिछली वीडियो में हमने बात करी थी मैक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर ऑफ kidney के बारे में, यानी किडनी के स्ट्रक्चर के बारे में बात करी थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके चेकआउट करें या फिर आई बटन पे क्लिक करें। देखिए चालू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है basic fundamental unit of kidney is nephron, यानी कि Nephron जो है वो किडनी की फंडामेंटल यूनिट है, बेसिक फंडामेंटल यूनिट है। और नेक्स्ट है they are one to one point five million nephron in each kidney, यानी कि प्रत्येक किडनी के अंदर जो है वो एक से डेढ़ मिलियन Nephron प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट हम पार्ट देखते हैं Nephron के। Nephron जो है वो दो पार्ट में डिवाइड होता है, सबसे पहला तो रीनल कॉर्पस्कल और दूसरा है ट्यूबुलर पार्ट। रीनल कॉर्पस्कल जो है वो फर्दर दो पार्ट में डिवाइड होता है, सबसे पहला है ग्लोमेरुलस और दूसरा है बोमन कैप्सूल। ठीक है, अब हम देखते हैं ट्यूबुलर पार्ट के बारे में। ट्यूबुलर पार्ट जो है वो फर्दर तीन पार्ट में डिवाइड होता है, पीसीटी, लूप ऑफ हेनले और डीसीटी। पीसीटी की फुल फॉर्म होती है प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स और डीसीटी की फुल फॉर्म होती है डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स। प्रॉक्सिमल का मतलब होता है नियर टू ऑब्जेक्ट, यानी कि हर चीज़ के पास में, किसी एक चीज़ के पास में, यानी कि जो ग्लोमेरुलस है उसके पास में है तो इसको पीसीटी बोला गया है और ग्लोमेरुलस के दूर है तो इसको डीसीटी बोला गया है। अब हम देखते हैं लूप ऑफ हेनले जो है उसको भी फर्दर तीन पार्ट में डिवाइड करा गया है, असेंडिंग लिम्ब, ए लूप और डिसेंडिंग लिम्ब। ठीक है, अब हम देखते हैं इसको डिस्क्राइब करते हैं आगे। इस अब हम सबसे पहले देखते हैं रीनल कॉर्पस्कल के बारे में। रीनल कॉर्पस्कल होता क्या है? Where blood plasma is filter, जहाँ पर ब्लड प्लाज्मा जो है वो फिल्टर होता है। नेक्स्ट है two component of renal corpuscle are, यानी कि जो रीनल कॉर्पस्कल है वो दो पार्ट में डिवाइड होता है, पहला है ग्लोमेरुलस और दूसरा है बोमन कैप्सूल। तो हम ग्लोमेरुलस के बारे में देखते हैं। इसके अंदर पहला पॉइंट है rounded structure contain network of capillary known as glomerulus, यानी कि कैपिलरी के नेटवर्क, के, कैपिलरी के नेटवर्क जो कि राउंड स्ट्रक्चर की होती है उसको ग्लोमेरुलस कहा गया है। नेक्स्ट पॉइंट है इसके अंदर capillary are supplied by efferent arterioles, यानी कि जो कैपिलरी जो है, जो कैपिलरी का नेटवर्क है उसके अंदर ब्लड Nephron के अंदर लेके आएगा, Nephron के पास में लेके आएगा एफरेंट आर्टियोल्स और ब्लड को जो है वो वापस लेके जाएगा इफरेंट आर्टियोल्स। ठीक है, अब हम देखते हैं बोमन कैप्सूल के बारे में। बोमन कैप्सूल को हम ग्लोमेरुलर कैप्सूल भी कहते हैं। इसके अंदर पहला पॉइंट है डबल लेयर होता है, एपिथेलियल कप एपिथेलियल से बना होता है और कप लाइक शेप का होता है that surround the glomerular capillary, यानी कि ग्लोमेरुलर कैपिलरी के चारों तरफ होता है, डबल लेयर होता है, एपिथेलियल सेल से बना होता है और कप शेप स्ट्रक्चर होती है इसकी। नेक्स्ट पॉइंट इसके अंदर रखा है blood plasma is filter in Bowman capsule, यानी कि जो, अ, ब्लड प्लाज्मा है वो बोमन कैप्सूल के अंदर फिल्टर होता है। ठीक है, अब हम इसकी लेयर के बारे में देखते हैं कि जो बोमन कैप्सूल है वो, अ, कितने लेयर से मिलकर बना होता है। मेनली जो बोमन कैप्सूल है वो दो लेयर से मिलकर बना होता है। सबसे पहला है विसरल लेयर और दूसरा है पैराइटल लेयर। विसरल लेयर जो है वो क्लोजली रिलेटेड होता है कैपिलरी के, ठीक है, जबकि पैराइटल जो है वो आउटर लेयर होती है बोमन कैप्सूल के। नेक्स्ट है इसके अंदर the space between two wall called urinary space, यानी कि दो वॉल के बीच में जो स्पेस, स्पेस प्रेजेंट होगा उसको हम बोलेंगे यूरिनरी स्पेस। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसके ट्यूबुलर पार्ट के बारे में। तो लॉन्ग कॉम्प्लिकेटेड ट्यूबुल्स, यानी कि जो ट्यूबुलर पार्ट है वो लंबा होता है, कॉम्प्लिकेटेड मतलब जटिल होता है और ट्यूब से बना होता है। अब हम इसके अंदर देखते हैं पहला ट्यूबुलर पार्ट का पहला proximal convoluted tubules. PCT is lined by cuboidal epithelial, यानी कि पीसीटी जो है वो बना होता है, लाइनिंग होती है कॉलमनार क्यूबॉइडल एपिथेलियल की विथ माइक्रोविलाई, जिसके अंदर माइक्रोविलाई, माइक्रोविलाई भी प्रेजेंट होते हैं, which increase the surface for reabsorption and secretion. जो माइक्रोविलाई जो है वो इसकी सरफेस को इंक्रीज कर देता है, जो कि रीअब्जॉर्प्शन और सीक्रेशन को इंक्रीज कर देता है। ठीक है, नेक्स्ट है these cells have many mitochondria, यानी कि पीसीटी जो है इसके अंदर, अ, कई सारे माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट पार्ट है लूप ऑफ हेनले। ठीक है, it has descending limb and ascending limb, यानी कि लूप, लूप ऑफ हेनले के अंदर जो है वो असेंडिंग लिम्ब होती है और एक डिसेंडिंग लिम्ब होती है। नेक्स्ट है the loop of Henle line by squamous epithelial, यानी कि जो लूप ऑफ हेनले है वो लाइन होती है स्क्वामस एपिथेलियल से। ठीक है, अब तीसरा पार्ट है इसके अंदर distal convoluted tubules line by columnar, sorry line by cuboidal और लो कॉलमनार एपिथेलियल, यानी कि जो डीसीटी वाला पार्ट है वो, अ, क्यूबॉइडल और लो कॉलमनार एपिथेलियल से लाइंड होता है। नेक्स्ट है these cells do not have microvilli, यानी कि डीसीटी के अंदर जो है वो माइक्रोविलाई प्रेजेंट नहीं होती है। नेक्स्ट है and into collecting duct, DCT जो है वो कलेक्टिंग डक्ट में जाके खुलता है, कलेक्टिंग डक्ट में जाके एंड होता है। नेक्स्ट है collecting duct join to form papillary duct of Bellini, यानी कि जो, अ, डीसीटी जो है वो आगे जाके जुड़ जाता है पेपिलरी डक्ट ऑफ बिलाइन के अंदर, सॉरी कलेक्टिंग डक्ट जो है वो आगे जाके जुड़ जाता है पेपिलरी डक्ट ऑफ बिलाइन के अंदर, which open into माइनर कैलिक्स, जो कि माइनर कैलिक्स के अंदर जाके फर्दर ओपन हो जाता है, खुल जाता है। अब हम इसको स्ट्रक्चर के थ्रू समझते हैं। देखें कि एफरेंट आर्टियोल्स जो है वो इम्प्योर ब्लड लेके आया, उसके बाद में ये जो है वो ग्लोमेरुलस में आया। ग्लोमेरुलस में आने, आने के बाद में ब्लड जो है वो टॉक्सिक केमिकल जो भी अपने जो बॉडी के लिए यूज़ में नहीं है उसको फिल्टर कर लेगा और ब्लड को वापस इफरेंट आर्टियोल्स के थ्रू बॉडी में भेज देगा। और उसके बाद जो है यहाँ पे जो है ये आया ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट आया, उसके बाद में ये जो आएगा पीसीटी के अंदर, ठीक है। पीसीटी के अंदर आने के बाद में आएगा लूप ऑफ हेनले के अंदर, लूप ऑफ हेनले के अंदर आने के बाद में ये आएगा डीसीटी के अंदर, और डीसीटी के बाद में ये कलेक्टिंग डक्ट में आ जाएगा, ठीक है। अब हम इसको आगे बढ़ते हैं, फर्दर इसको देखते हैं। अब हम यूरिन का पाथवे पढ़ते हैं। सबसे पहले यूरिन जो है वो Nephron के अंदर आएगा, ठीक है, Nephron के अंदर आएगा। Nephron के अंदर भी सबसे पहले ये आएगा पीसीटी वाले पार्ट में, पीसीटी वाले पार्ट के अंदर आने के बाद में ये आएगा लूप ऑफ हेनले में, लूप ऑफ हेनले के बाद में ये आएगा डीसीटी वाले पार्ट में, और फिर फर्दर जाके ये आएगा आगे कलेक्टिंग डक्ट में। कलेक्टिंग डक्ट आगे आने के बाद में पेपिलरी डक्ट ऑफ ब्लेन के अंदर आएगा, फिर माइनर कैलिक्स के अंदर आएगा, फिर मेजर कैलिक्स के अंदर आएगा, और फिर मेजर कैलिक्स से रीनल पेल्विस के अंदर आएगा। रीनल पेल्विस आपको पिछली वीडियो में बताया था कि रीनल पेल्विस जो है वो यूरेटर का अपर एक्सटेंडेड पार्ट होता है। उसके बाद में यूरेटर के अंदर आएगा और यूरेटर के अंदर आने के बाद में यूरिनरी ब्लैडर के अंदर स्टोर हो जाएगा कुछ टाइम के लिए, जब तक कि वो यूरिनरी ब्लैडर जो है वो फुल फिल नहीं हो जाता। उसके बाद में जैसे ही फुल फिल हो जाएगा यूरिनरी ब्लैडर और इसके बाद यूरेथ्रा के थ्रू पास आउट हो जाएगा, ठीक है। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करते हैं कि जो Nephron का जो पार्ट है, Nephron के जो पार्ट है वो किडनी के कौन से रीजन में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। देखिए जो किडनी Nephron का पीसीटी वाला पार्ट है, डीसीटी है और ग्लोमेरुलस है, वो कॉर्टेक्स रीजन में प्रेजेंट होता है, जबकि लूप ऑफ हेनले और कलेक्टिंग डक्ट जो है वो मेडुला के अंदर प्रेजेंट होती है। अब हम बात करते हैं Nephron के टाइप्स के बारे में। According to location and length of loop of Henle, यानी कि लोकेशन के अकॉर्डिंग और length of loop of Henle के अकॉर्डिंग हमने इसको दो पार्ट में डिवाइड करा गया है, दो पार्ट में डिवाइड करा है। सबसे पहला है कॉर्टिकल Nephron और दूसरा है जुक्स्ट्रा मेडुलरी, ठीक है। अब हम इसके बीच में डिफरेंस भी देख लेते हैं जो कि बहुत सही है, आसान है। सबसे पहला तो कॉर्टिकल Nephron जो है वो ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है, यानी कि 80 से पिचासी परसेंट पाया जाता है, जबकि जुक्स्ट्रा मेडुलरी जो है वो 15 से 20 परसेंट पाया जाता है।
have small size glomerulus. Cortical nephron में जो है वो ग्लोमेरुलस छोटा होता है, साइज़ का होता है, छोटे साइज़ का होता है, जबकि इसमें लार्ज साइज़ का होता है। नेक्स्ट पॉइंट है short length of loop of Henle, यानी हेनले लूप जो है वो उसके अंदर शॉर्ट लेंथ की होती है, जबकि इसके अंदर लॉन्ग लेंथ की होती है जुक्स्ट्रा मेडुलरी के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट है आउटर लेयर ऑफ मेडुला, यानी कि जो कोर्टि-, कॉर्टिसोल Nephron होते हैं वो मेडुला के आउटर लेयर में प्रेजेंट होते हैं, जबकि जुक्स्ट्रा मेडुलरी जो है वो डीप इनटू मेडुलरी मेडुला होते हैं, यानी मेडुला के डीप में प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है रेट ऑफ फिल्ट्रेशन स्लो, यानी कि जो कॉर्टिसोल Nephron होते हैं उसका फिल्ट्रेशन रेट जो है वो स्लो होता है, जबकि जुक्स्ट्रा मेडुलरी का फास्ट होता है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा जुक्स्ट्रा ग्लोमेरुलस एपेटस, यानी कि JGA। JGA होता क्या है, देखिए JGA is a specialized organ present in present near the glomerulus of each nephron, यानी प्रत्येक Nephron के ग्लोमेरुलस के पास में एक स्पेशलाइज्ड ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसको हम JGA बोलते हैं, जुक्स्ट्रा ग्लोमेरुलस एपेटस बोलते हैं। Found by three type of cell, जो कि JGA जो है वो तीन टाइप के सेल से मिलके बना होता है। सबसे पहला है जेजी सेल, दूसरा है मैकुला डेंसा और तीसरा है लेसिस सेल। ठीक है, अब हम देखते हैं जेजी सेल के बारे में। JG cell are modified smooth muscle cell. JG cell जो है वो मॉडिफाइड स्मूथ मसल सेल है in the efferent arterioles, efferent arterioles के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट है which is release and synthesize renin, जो कि रेनिन को सिंथेसाइज यानी रेनिन को बनाने का और रेनिन को रिलीज करने का काम करता है। और रेनिन जो है वो एक हार्मोन होता है जो कि ब्लड प्रेशर रेगुलेशन के काम आता है। दूसरा इसके अंदर सेल है macula densa. Macula densa is specialized region of DCT, यानी डीसीटी का स्पेशलाइज्ड रीजन होता है, which return to glomerulus become longer and narrow, जो कि डीसीटी के, अ, जो ग्लोमेरुलस के पास आते आते लंबा और सकड़ा हो जाता है, नैरो हो जाता है। तीसरी सेल है इसके अंदर लेसिस सेल। लेसिस सेल जो है सपोर्टिंग सेल ऑफ JGA, यानी कि जुक्स्ट्रा ग्लोमेरुलस एपेटस की सपोर्टिंग सेल होती है, फाउंड बिटवीन जेजी सेल और मैकुला डेंसा, यानी कि जो ये है लेसिस सेल जो है वो जेजी सेल और मैकुला डेंसा के बीच में प्रेजेंट होती है। अब हम इसको डायग्राम के थ्रू समझते हैं। देखिए कि ये जो है वो पीसीटी है, देखिए ये जो है वो पीसीटी है, ये लिखा, और पीसीटी है, और ये जो है वो एफरेंट आर्टियोल्स है, और ये जो है वो इफरेंट आर्टियोल्स है। इसके बीच, इन दोनों के बीच में, यानी कि जो पीसीटी का लाइन है वो मैकुला डेंसा है, मैकुला डेंसा से बनी है, और क्या नाम से जो लेसिस सेल जो है वो जेजी सेल यानी जो सेल दे रखी है आपको, ये जेजी सेल और मैकुलर डेंसा सेल जो है वो उसके बीच में प्रेजेंट है। धन्यवाद।